हाय फ्रेंड्स, welcome है आपका nishu's idea में। और आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे फेस contouring करना। फेस पे कहाँ कहाँ contouring किया जाता है, contour अप्लाई किया जाता है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ contouring के लिए ब्राउन कलर का लिपस्टिक और मैंने फुल makeup कर लिया है। तो यहाँ पे आपको जो फेस पे लाइन दिख रहा है इस तरह से आपको आ, अपने फेस को करना है और कान के बीच से लाइन ड्रॉ करना है, जिसे अंडर the cheek bones कहते हैं। तो आपको दोनों साइड में अप्लाई करना है। एंड उसके बाद हम अपने जॉ लाइन पे अप्लाई करेंगे दोनों साइड्स पे। फेस contour करने से हमारा फेस पतला दिखता है, makeup उभर कर आता है। तो इस तरह से आपको लाइन ड्रॉ करना है। उसके बाद हम करेंगे साइड ऑफ नोज़ पे। तो आप देख सकते हो अपने नाक के दोनों साइड में आपको लाइन ड्रॉ करना है। अगर आपका नोज़ थोड़ा सा मोटा मोटा है तो आप नोज़ contouring ज़रूर करें makeup में। एंड उसके बाद हम अपने हेड के साइड पे अप्लाई करेंगे, जिसे टेम्पल कहते हैं। तो इस तरह से आपको लाइन ड्रॉ करना है और फिर हम सबको ब्लेंड करेंगे अच्छे से। तो इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ब्रश या beauty ब्लेंडर आप यूज़ कर सकते हो। और इसको आपको अपवर्ड डायरेक्शन में ऊपर की ओर ब्लेंड करना है। आप contour को अच्छे से ब्लेंड करें तब आपका contouring अच्छा दिखेगा, फेस अच्छा दिखेगा। तो आप देख सकते हो अगर आपका फेस भरा भरा है तो आप face contouring makeup में ज़रूर करें। इससे आपका फेस थोड़ा सा पतला दिखेगा, सुंदर दिखेगा और शेप में दिखेगा। तो यहाँ पे आप आई शेडो पैलेट भी ब्राउन कलर का यूज़ कर सकते हो या contouring का पैलेट आता है उसको भी यूज़ कर सकते हो, या आप अगर आपके पास ब्राउन कलर का लिपस्टिक है तो उसको भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं भी अभी makeup सीख रही हूँ और जो जो सीखती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो मेरे चैनल पे बने रहें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने नोज़ को ब्लेंड कर लिया है और मेरा नोज़ अभी शार्प हो गया है, पतला हो गया है। तो अगर आपका नोज़ भी भरा भरा है तो आप नोज़ contouring ज़रूर करें और अच्छे से ब्लेंड करें, तब आपका contouring makeup अच्छा आएगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कैसा लगा नीचे कमेंट कीजिएगा। Bye bye.